नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel total ज्ञान में। दोस्तों, क्या बिल्ली के रास्ता काटने पर वाकई में बुरा प्रभाव पड़ता है और ऐसा क्यों माना जाता है? क्या वाकई में हर स्थिति में बिल्ली का रास्ता काटना होता है अशुभ? आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बिल्ली से जुड़े कुछ ऐसे रोचक तथ्य जिसे सुनकर आप भी हैरान हो जाएंगे। दोस्तों, यह आम धारणा है कि बिल्ली अगर रास्ता काट जाए या आपके आगे से निकल जाए तो यह अशुभ होता है। दोस्तों, दाहिना के कारण बिल्ली के रास्ता काटने पर व्यक्ति थोड़ी देर तक रुक जाते हैं और इंतज़ार करते हैं कि कोई दूसरा व्यक्ति आए और उस रास्ते को पार करे। इससे अपशगुन समाप्त हो जाता है। लेकिन सच तो यह है कि हर स्थिति में बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ नहीं होता। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि वाकई में बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ होता है या शुभ। और बिल्ली से जुड़े कुछ ऐसे ही रोचक तथ्य भी इस वीडियो में मैं आपको श्री कृष्ण के द्वारा बताए गए बताने वाला हूं, जिसे सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। और अगर आप ऐसे ही रोचक वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों, भगवान श्री कृष्ण जी ने कहा है कि बिल्ली का रास्ता काटना तभी अशुभ माना जाता है जब बिल्ली बाईं ओर से रास्ता काटे और दाईं ओर चली जाए। दोस्तों, स्थितियों में बिल्ली का रास्ता काटना अशुभ नहीं माना जाता। दोस्तों, सही बात तो यह है कि कुत्ते की तरह बिल्ली भी सोचने की क्षमता काफ़ी हद तक विकसित होती है और इसलिए यह भविष्य में होने वाली घटनाओं को पहले से ही देख लेती है और आपका रास्ता काट कर आपके साथ होने वाली अनहोनी के बारे में सचेत करती है कि रुक जाओ वरना आपके साथ कुछ बुरा होने वाला है। दोस्तों, साथ में हम आपको यह भी बताना चाहते हैं, अगर बिल्ली आपके घर में आकर रोने लगे तो इससे भी आपके घर पे बुरा प्रभाव पड़ता है और यह आपके लिए बहुत बुरा संकेत माना जाता है। यह दर्शाता है कि कुछ अनहोनी होने वाली है आपके घर में या फिर आपके घर में किसी की मौत होने वाली है।
परंतु इसके विपरीत अगर आप बिल्ली आपके घर में आकर दूध पी ले या फिर बच्चे को जन्म दे तो इसे बहुत ही ज़्यादा शुभ संकेत माना जाता है। यह दर्शाता है कि आपके घर में माँ लक्ष्मी एवं धन का आगमन होने वाला है और आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की कृपा बनेगी। भगवान श्री कृष्ण ने बताया है कि इन सब बुरे प्रभावों से बचने के लिए आप अपने घर में सत्यनारायण की पूजा जरूर करवाइए। आशा करता हूं आपको मेरी बात समझ में आई होगी। दोस्तों, वीडियो को लाइक करना मत भूलिए और दोस्तों इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि वीडियो आपको कैसा लगा। और दोस्तों अगर आप ऐसे ही चाणक्य नीति, श्री कृष्ण या फिर और से भी ज्ञान से भरे वीडियो देखने के लिए बिना देरी किए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल टोटल ज्ञान को। दोस्तों आज का हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।